बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पर। तो आज हम आप लोगों को एक ऐसी ग्रह के बारे में बताने जा रहा हूं जो राहु ग्रह है। तो राहु ग्रह एक ऐसी ग्रह है जो रातों रात आपकी किस्मत को पलट देंगी, निगेटिव या पॉजिटिव। आप बहुत अच्छी ऊंचाई पर ज़िंदगी जी रहे हैं, बहुत ऐशो आराम से ज़िंदगी जी रहे हैं, तो एक ऐसा मोड़ आएगा कि रातों रात आप नीचे उतर जाएंगे, आप बहुत ही गहराई में नीचे उतर जाएंगे जहां से निकल पाना मुश्किल हो जाएगा। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप काफ़ी परेशानी के दौर से गुजर रहे हैं और रातों रात आपकी किस्मत चमक जाती है, आप बहुत ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं। जैसे कि राहु एक ऐसी ग्रह है जो सूर्य को भी प्रभावित कर देती है। आपको जीवन में अगर लांछन लग गया किसी भी प्रकार का, अनायास का लांछन लग गया, चरित्र पर लांछन लग गया, आपके ऊपर चोरी के इल्जाम लग गए, बेईमानी के, जो कि आप नहीं किए हैं, और आपकी हर सफाई के बावजूद भी समाज, परिवार या कानूनी व्यवस्था में आप सफल नहीं हो पा रहे हैं अपनी सफाई देने में, तो आप निश्चित मान लीजिए कि आप राहु के प्रकोप से ग्रसित हैं और राहु आपको निगेटिव एनर्जी दे रहा है। जैसे कि आपके शरीर में वायु विकार जो होता है, तो जो आपके अंदर वायु निकलती है आपके अंदर से, वो कार्बन डाइऑक्साइड है जो कि राहु है। और आपके शरीर में जो ऑक्सीजन रहती है वो बृहस्पति है। लेकिन कभी-कभी राहु इतने प्रबल हो जाते हैं जो आपका शरीर से, आपकी शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड निकलना बंद हो जाए तो समझिए आप राहु के प्रकोप से बहुत बुरी तरह से ग्रसित हो रहे हैं, जो कि आपके शरीर को नुकसान पहुंचाएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आपके जीवन में अचानक कुछ हो गया, अचानक एक ऐसा शब्द है जो सिर्फ राहु ही है, अचानक शब्द राहु से जुड़ा हुआ शब्द है। तो यदि आपके जीवन में कुछ अचानक हुआ तो आप मान लीजिए कि ये राहु की छाया है। आप अचानक धन लाभ हो गया जिसकी आपको संभावना नहीं थी, जिसके बारे में आपका कभी विचार नहीं था, जिसके बारे में आप कभी सोचे नहीं थे, अचानक से आपको धन लाभ हो गया। और जब राहु के द्वारा धन लाभ होता है तो बहुत बड़ा धन लाभ होता है। तो यदि अचानक आपको धन लाभ मिल गया तो समझ लीजिए कि राहु की मेहरबानी, राहु की कृपा आपके ऊपर बनी। और ये अचानक यदि हानि हो गई, बगैर सोचे समझे आपकी हानि हो गई, तो समझ लीजिए कि राहु की कृपा आपके ऊपर निगेटिव एनर्जी दे रही है जो आपको परेशानी में डाल रही है। तो ये अचानक शब्द राहु के लिए ही बना है। यदि आप हथियार के शौकीन हैं और कितनी भी हिफाजत से आप अपने हथियार को, गन को या जो भी हथियार आप रखते हैं, यदि उसमें जंग लग रहा है तो समझ लीजिए कि आपके मंगल के ऊपर राहु का प्रकोप भारी पड़ रहा है। यदि आपके कपड़े अचानक फट जाएं, आप नया कपड़ा खरीदे, अनायास फट गया, तो समझ लीजिए कि आपके शुक्र के ऊपर राहु भारी है। यदि आपके घर में लोहे की चीज पड़ी है और उसमें जंग लगना चालू हो जाए तो आप समझ लीजिए कि शनि के ऊपर राहु भारी है। तो ये सब बहुत सारी चीजें हैं जो राहु को दर्शाती हैं। राहु की आपके ऊपर निगेटिव एनर्जी चालू हो गई है। तो दोस्तों, राहु को प्रसन्न करना आपके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। यदि राहु नाराज हैं तो आपकी शरीर में भी कष्ट होगा, आपका नुकसान भी होते रहेगा। आपको जो चीज़ अच्छी लगेगी वो पक्का है आपके हाथ से फिसल जाएगी। तो राहु के प्रकोप से बचने के लिए कुछ मैं आप लोगों को बहुत अच्छे उपाय बताने जा रहा हूं, जिससे आप राहु के प्रकोप से बच सकते हैं। और राहु के प्रकोप से नहीं, राहु आपको मालामाल कर देंगे, राहु प्रसन्न रहेंगे और राहु आपको मालामाल करेंगे। तो उस उपाय के लिए आप वीडियो पर अंत तक बने रहें। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी की बटन दबाना ना भूलें। एक लाइक और एक कमेंट जरूर करें। मैं जो आप लोगों को बताने जा रहा हूं वो बहुत ही असरदायक उपाय है। आप सभी को मालूम होगा कि राहु का प्रकोप होता है यदि किसी व्यक्ति को कुष्ठ रोग हुआ है, कोढ़ी व्यक्ति राहु के प्रकोप से प्रताड़ित माना जाता है। तो आप फोल्डिंग बेड यानी कि लोहे की खटिया आप किसी कुष्ठ आश्रम में, कुष्ठ रोगी कोढ़ी आश्रम में दान करिए और हो सके तो यथासंभव उस पर बिस्तर भी दे दीजिए, क्योंकि यदि वो आराम से सोएंगे तो राहु देव आपसे प्रसन्न रहेंगे। और दूसरा उपाय, इसका जो सबसे अहम उपाय बताया गया है, आप अपने दाहिने हाथ की मध्यमा अंगुली में गोमेद स्टोन अपने शरीर के वजन के हिसाब से, जैसे आप अगर 60 किलो के हैं तो सवा छह रत्ती का गोमेद पहनिए, यदि आप 70 किलो के हैं तो सवा सात रत्ती का गोमेद पहनिए, यदि आप 90 किलो के हैं तो सवा नौ रत्ती का आप गोमेद पहनिए। और ये गोमेद आपको बुधवार को पहनना है, सुबह सूर्योदय के आधा घंटा के अंदर में।
और इसके साथ साथ आप भोलेनाथ की आराधना जरूर करिए। तो इन उपाय से आपसे राहु प्रसन्न होंगे, आपकी दुर्घटना जो है वो बचेगी, आपका सामान चोरी हो रहा है, आपका धंधे में नुकसान हो रहा है, इन सब सारी चीज़ों में आपको सहूलियत मिलना चालू हो जाएगा। और जो आप घाटे में जा रहे हैं, आप नुकसान में को ब, से बचने लगेंगे और आप फायदे की तरफ घूम जाएंगे, आपका रातों रात फायदा होगा। और जो मैं शब्द आपको बोला हूँ अचानक, वो अचानक शब्द आपका जब जीवन में आएगा तो कुछ अच्छा करके आएगा, बुरा आपका अचानक कुछ बुरा नहीं होगा, अचानक आपका अच्छा ही होगा। तो इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त कर रहा हूं, अपनी वाणी को विराम दे रहा हूं। यदि चैनल पसंद, मेरी बात आपको, मेरा वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक एक कमेंट जरूर कर देना, अपने दोस्तों को शेयर करना। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी की बटन दबाना ना भूलना, ताकि हमारा अगला वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। जय हिंद, धन्यवाद।